जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से Tayari Karlo चैनल में। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे प्रैक्टिस सेट की। तो दोस्तों, जैसा कि dsssb, TGT, PGT के एग्जाम्स होने वाले हैं, उसके रिगार्डिंग हम लोग यहाँ पे परीक्षा उपयोगी कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं। तो पूरी वीडियो के साथ बने रहिएगा। और दोस्तों, अगर आपको इससे भी किसी और तरीके के भी प्रश्न चाहिए, किसी और टॉपिक पे प्रश्न चाहिए, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में या मेरे व्हाट्सएप नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं, मैं उस पर वीडियो बना सकता हूँ। और दोस्तों, रही बात न्यू बैच जून 2021 के नाम से हमने एक चैनल पर PlayList बनाई है, वहां जाएं, वहां पे कंप्लीट सिलेबस, जो भी आपकी परीक्षा का सिलेबस है वहां पे कंप्लीट कराया गया है, उनसे रिलेटेड वहां पे क्वेश्चन आंसर भी कराए गए हैं, तो वहां जाके आप उन्हें देख सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं, अपनी तैयारी कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पे हमारी पोस्ट में कुछ क्वेश्चंस भी अपलोड होते हैं जिनके आंसर्स आप हमें देते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम अपने आज के क्वेश्चंस आंसर की। आज का पहला प्रश्न है, यहाँ पे निर्देश दिया हुआ है कि 50 बहुविकल्पी प्रश्न दिए गए हैं और जिनमें से दो अंक सभी प्रश्न के अनिवार्य हैं। तो पहला प्रश्न है, ना वर्ग वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है? ना वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? ए तालु, बी मूर्धा, या फिर सी वक्र, या फिर डी कंठ। तो इनमें से कौन सा उत्तर सही होगा? तो यहाँ पे हिंदी जो वर्णमाला है, हिंदी वर्णमाला में का से मा तक 25 व्यंजनों को स्पर्श या वर्गीय व्यंजन कहते हैं। इनमें टा, ठा, डा, ढा, ना मूर्धा और जीभ के स्पर्श से उच्चारित होते हैं, अतः इन्हें मूर्धन्य व्यंजन कहते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही होगा, मूर्धा। फिर दूसरा प्रश्न है, आगम वे पुराणे ही पंड्यामाण वहंती पक सिरीफले अली अजीम बाहिरेई भमरती। ये काव्य पंक्तियां किसकी हैं? ऑप्शंस दिया हुआ है सरहपा, कन्हपा, डोम्भिपा या फिर कुक्किरिपा। आगम बेआ पुराणे ही पंडिया माण वहंती पक श्रीफले अली अजिम बाहिरीय भमंती। अर्थात आगम वेद पुराण को ही सर्वस्व, मतलब आगम वेद पुराण को ही सर्वस्व मानकर पंडित जन उन्हें वहन करते हैं। जिस प्रकार पके हुए फल श्रीफल के बाहर बाहर ही भौरे घूमते रहते हैं। तो यह सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, कन्हपा की पंक्ति है। ऑप्शन बी यहाँ पे सही है। फिर तीसरा प्रश्न है, सूर सामना चंद में दहु किया घर एक, मन का चिंता तब भया कछु पुरबिला लेख, इन पंक्तियों के रचनाकार कौन है? तो यहाँ पे दिया हुआ है इन पंक्तियों के रचनाकार कौन है। तो ऑप्शंस है तुलसीदास, सूरदास, दादू दयाल और कबीरदास। तो इनमें से कौन सा उत्तर है जो कि सही होगा? तो यहाँ पे कबीरदास हमारा सही उत्तर है, ऑप्शन डी। ठीक है, संत शिरोमणि कबीरदास ने हठयोग के साधनात्मक रहस्यवाद के सांकेतिक शब्दों जैसे चंद, सूर, नाद, बिंदु, अमृत, औंधा कुआं के रूपक प्रस्तुत किए हैं। जैसे सूर साम समाना चंद में दहूं किया घर एक, मन का चिंता तब भया कछु पुरबिला लेख, आकाशे औंधा कुआं पातालय पनिहारी, ताका पाणी हंसा पीवै विरला आदि विचारी। फिर अगला प्रश्न है, द्वैतवाद के प्रणेता कौन है? द्वैतवाद के प्रणेता यहाँ पे पूछ रहा है कौन है। तो यहाँ पे ऑप्शंस दिया हुआ है, ए है मध्वाचार्य, बी वल्लभाचार्य, सी रामानुजाचार्य या फिर डी रामानंद। मध्वाचार्य, ठीक है, कौन सा हो जाएगा? मध्वाचार्य, ऑप्शन ए यहाँ पे सही है, मध्वाचार्य हैं। और मध्वाचार्य ने द्वैतवाद मतलब ब्रह्म संप्रदाय का प्रवर्तन किया, जिसके अनुसार जीव ब्रह्म से उत्पन्न है, ब्रह्म स्वतंत्र और जीव परतंत्र है। अगला प्रश्न है, रौजतुल हकायक के रचयिता कौन है? ऑप्शन है शेख नबी, कासिम शाह, नूर मोहम्मद या फिर उस्मान। यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन सी नूर मोहम्मद। नूर मोहम्मद फारसी के अच्छे आलिम थे और इनका हिंदी काव्य भाषा का भी ज्ञान और सब सूफी कवियों से अधिक था। फारसी में इन्होंने एक दीवान के अतिरिक्त रौजतुल हकायक इत्यादि बहुत सी किताबें लिखी थी जो असावधानी के कारण नष्ट हो गईं। इन्होंने ग्यारह सौ सत्तावन हिजरी मतलब संवत 1801 में इंद्रावती नामक एक सुंदर आख्यान काव्य लिखा, जिसमें कलिंजर के राजकुमार राजकुमार और आगमपुर की राजकुमारी इंद्रावती की प्रेम कहानी है। हिंदी साहित्य का इतिहास रामचंद्र शुक्ल के अनुसार ये कहा गया है। ठीक है, फिर अगला प्रश्न है, मतलब प्रश्न नंबर छह, इनमें से किस कवि ने प्रबंधात्मक वीर काव्य की भी रचना की है? ऑप्शंस दिया हुआ है ग्वाल कवि, राम सहायदास, पद्माकर भट्ट या फिर सम्मन।
तो दोस्तों यहाँ पे सही उत्तर जो है वो ए बी है और सी भी है, मतलब ए और सी यहाँ पे सही उत्तर है, ग्वाल कवि और पद्माकर भट्ट। अब कैसे ये देख लेते हैं। रीतिकाल में राजाओं की प्रशस्ति, उनका गौरवगान, कीर्ति का वर्णन अतिशयोक्तिपूर्ण था, किंतु उसमें देशभक्ति का पुट हुआ करता था। रीतिकालीन प्रबंधात्मक वीर काव्यों में लाल कवि छत्र प्रकाश, गुरु गोविंद सिंह की चंडी चरित्र, ग्वाल कवि की हम्मीर हट, जोधराज की हम्मीर रासो, चंद्रशेखर की हम्मीर हट, सूदन की सुजान चरित्र, पद्माकर की हिम्मत बहादुर विरुदावली प्रसिद्ध है। ठीक है, प्रश्नांकित विकल्प मतलब जो ऊपर दिया हुआ है उसमें ग्वाल कवि और पद्माकर भट्ट ने प्रबंधात्मक वीर काव्य की रचना की है, इसीलिए ऑप्शन यहाँ पे ग्वाल कवि और पद्माकर भट्ट सही है। तो ग्वाल कवि का हम्मीर हट है और पद्माकर का हिम्मत बहादुर विरुदावली। फिर अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, इनमें से किस कवि ने सतसई की रचना नहीं की है बोल रहा है। ठीक है, ऑप्शन है रसनिधि, वृंद, भूपति या फिर बेनी प्रवीण। इसमें से किसने नहीं की है? तो यहाँ पे सही उत्तर है डी, बेनी प्रवीण ने नहीं की है। अब यहाँ पे बेनी प्रवीण ने सतसई की रचना नहीं की है, क्यों? नवरस तरंग, श्रृंगार भूषण, नाना राव प्रकाश इनकी रचनाएं हैं। रसनिधि ने बिहारी सतसई की पद्धति पर रतन हजारा नामक दोहा ग्रंथ, वृंद कवि ने वृंद सतसई, भूपति राज गुरुदत्त सिंह ने सतसई ग्रंथ की रचना की है। ठीक है, तो यहाँ पे बेनी प्रवीण ने बस नहीं की है। फिर प्रश्न है भ्रमर दूत के रचनाकार कौन है? भ्रमर दूत के बारे में पूछ रहा है, भ्रमर दूत के रचनाकार कौन है? यहाँ पे ऑप्शंस है सत्यनारायण कविरत्न, लाला भगवान दीन, जगन्नाथ दास रत्नाकर और राय देवी प्रसाद पूर्ण। तो सही उत्तर है यहाँ पे ऑप्शन ए, सत्यनारायण कविरत्न। भ्रमरदूत सत्यनारायण कविरत्न की रचना है। इस कृति में व्यक्तिगत प्रेम के स्थान पर देश प्रेम तथा गोपी विरह के स्थान पर यशोदा रूपी भारत माता के दुख की विवशता और व्याकुलता का सजीव चित्रण हुआ है। कवि रत्न जी की एक अन्य कृति प्रेम कली है। तो दोस्तों यहाँ पे ये प्रश्न भी पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस रचना में, किस रचना में यशोदा रूपी भारत माता के दुख की विवशता और व्याकुलता का सजीव चित्रण हुआ है? तो याद रखिएगा वो भ्रमरदूत है और रचनाकार है सत्यनारायण कवि रत्न।
फिर अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 9, काम मंगल से पंडित श्रेय, सर्ग इच्छा का है परिणाम, तिरस्कृत कर उसको तुम भूल बनाते हो असफल भवधाम। उपर्युक्त काव्य पंक्तियां कामायनी के किस सर्ग की हैं? अब देखिए यहाँ पे सर्ग पूछ लिया है, पंक्तियां देके, तो हमें डिटेल में भी इन्हें पढ़ना पड़ेगा। तो यहाँ पे ऑप्शंस है ए वासना, बी काम, सी श्रद्धा या फिर डी लज्जा। तो इनमें से क्या होगा? तो सही उत्तर है हमारा ऑप्शन सी श्रद्धा। श्रद्धा सर्ग में श्रद्धा मनु से कहती है, काम मंगल से पंडित श्रेय सर्ग इच्छा का है परिणाम, तिरस्कृत कर उसको तुम भूल बनाते हो असफल भवधाम। अर्थात संसार तो तुम्हारी इच्छा पर निर्भर है, जैसा चाहोगे वैसा वह बनेगा। शुभ कर्म करने से कल्याण होता है, वैराग्यवान होने से तुम इच्छा मतलब काम का तिरस्कार करते हो और परिणाम यह होता है कि तुम्हारा सांसारिक जीवन असफल सिद्ध होता है। फिर अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 10 है, निम्नलिखित में से जयशंकर प्रसाद का कौन सा नाटक कन्हड़ की राजतरंगिणी पर आधारित है? ऑप्शन है राज्यश्री, विशाख, जन्मेजय का नाग यज्ञ या फिर अजात शत्रु। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी विशाख। जयशंकर प्रसाद के विशाख नाटक का कथानक कन्हड़ की राजतरंगिणी के आरंभिक अंश पर आधारित है। इसका नायक विशाख ब्राह्मण कुमार तथा नायिका चंद्रलेखा है। नरदेव, शुश्रवा, इरावती, बौद्ध भिक्षु देवानंद इस नाटक के अन्य पात्र हैं। तो कभी-कभी पात्रों पर भी क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है। फिर अगला प्रश्न है, मुड़ मुड़ कर देखता हूं किसकी आत्मकथा है? ऑप्शंस दिया हुआ है राजेंद्र यादव, भीष्म साहनी, रविंद्र कालिया या फिर कमलेश्वर। तो मुड़ मुड़ कर देखता हूं ये लगभग 2001 ईस्वी में आई थी और इसके जो रचनाकार हैं वो राजेंद्र यादव। कौन है? राजेंद्र यादव, ऑप्शन ए, इनके ये रचनाकार हैं और इनकी ये आत्मकथा है, ठीक है। मुड़ मुड़ कर देखता हूं और देहरी भई विदेश ये भी है, ठीक है। फिर अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 12, मणिकर्णिका के लेखक कौन है? ऑप्शन है ओम प्रकाश वाल्मीकि, डॉक्टर धर्मवीर, तुलसीराम या फिर सूरजपाल चौहान।
तो सही उत्तर है तुलसी राम। सुविख्यात दलित चिंतक आलोचक तुलसी राम की आत्मकथा दो भागों में, मुर्दहिया 2012 ईस्वी तथा मणिकर्णिका 2013 ईस्वी के नाम से प्रकाशित हुई थी। 2012 और 13, ठीक है, 13 ईस्वी में आई थी ये मुर्दहिया और मणिकर्णिका। फिर प्रश्न है, महाकाल उपन्यास के लेखक हैं कौन है? यहाँ पे ऑप्शन है अमृत राय, अमृतलाल नागर, विष्णु प्रभाकर या फिर उदय शंकर भट्ट। महाकाल कब आया था? 1946 ईस्वी में। अमृतलाल नागर इसके रचनाकार हैं। ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा सही होगा। अमृतलाल नागर का ये पहला उपन्यास है। इसका जो दूसरा नाम है वो है भूख, ठीक है। इस उपन्यास का कथानक सन 1943 में बंगाल में पड़े अकाल की पृष्ठभूमि पर आधारित है। इसकी भूमिका में नागरजी ने लिखा है, सन 43 के बंग दुर्भिक्ष में मनुष्य की चरम दयनीयता और परम दानवता के दृश्य मैंने कलकत्ता में अपनी आंखों से देखे थे। अकाल के कारण मनुष्य की बेबसी का लाभ उठाकर साम्राज्यवादी और पूंजीवादी तत्व किस तरह सक्रिय होते हैं, उनके स्वार्थ और लोभ की दानवीय भूख को लेखक ने बखूबी चित्रित किया है। तो दोस्तों ये थे, अभी हमने 13 ही पढ़े हैं क्वेश्चंस, आगे के क्वेश्चंस अगली वीडियो में पढ़ेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद और अगली वीडियो भी बहुत जल्दी आएगी, क्योंकि दोस्तों कुछ दिनों के बाद dsssb का जो टीजीटी का exam होने वाला है वो होने वाला है, शायद उसकी 4 तारीख है। तो दोस्तों अपनी तैयारी करते रहें और कोई समस्या हो रही है या फिर अभी आपको किस तरह की वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।